लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही है लगतार अपरादी अपरादी घटनाओं को अंजाम देकर पुलिस को खुली चुनौती दे रहे हैं ऐसा ही एक मामला बीती देश शाम उस समय सामने आया जब रित्रकूट का रहने वाला आशी शुकला मत्रा के विवेन मंदिरों में लिवेश और अरोपी घटना को अंजाम देकर मौके से फरार हो गए अगारे जी का जर्शन कनने आया था वही आया था मैं परसों आज का घटना घटना जोई और का जा रहे हैं का रहे है शरमयों हसे स्टेशन साइड आ रहा था गाउं जा रहा था चित्तकूट तो तिन ल गाड़ी से मेरे आगे पीछे लगाए थे उसके बाद जब मेरी परस खीच लिये थे मेरे 2020 रुपाए थे पूरे निकाल लिये हैं और इसको आपकार के बास मेरे केसे निकाल लिये जब मेरे पाचे तीन लोग थे मेरे एक लोग हाथ पकल लिया है एक हास से पकड़ा था त उसी तरह खीच लिये हैं अब अगल से गाड़ी लगाया था अगर जा दिया दुनिया उसके बाद में आवाद मारा जब पैसे निकाले टुरंट भाई इस्टार्ट थी इस इंबाट के आगे तेजी से निकल गए हैं मत्रा पुलिस लाक दावे करें सूर्चा की लेकिन मत्रा में ये कहीं भी देखने को नहीं मिला जिस तरीके से मत्रा के प्रति क्या मैसेज जाता है ये देखने को भी मिला एक आशे साले जो चित्र कूट से मत्रा गूमने आये थे और उनके साथ दो युपकों ने उनके साथ मार्पीट किये और उनके पैसे छोड़ा लिए जब पुलिस को इस बारे में सिकायत की गई तो पुलिस के मत्रा के लोक देना चाते हैं पुलिस प्रसासन देना चाता क्या देना चाता है कि किस तरीके से मत्रा में इस तरीके से इगट रहे होती रहेंगी और कब तक पुलिस इस पर कारवाई नहीं करेगी ये एक बहुत बड़ा प्रसन चिन भी पुलिस पर लग रहा है लेकिन जो थे लिए मत्वरा के अच्छे अधकारियों को बड़े अधकारियों को इस पर चिंतन भी करना पड़ाएगा संभाद भी करना पड़ाएगा देखा जाए तो योगी उतरप्रदेश के मुक्मंत्रियां भूवी लगातार पुलिस को इस बात के आदेश दे रही है कि किसी भी तरीके से किसी भी पारेटर के साथ में कोई भी अबदर बेवार ना किया जाए